तो फ्रेंड्स, ये है वो प्रोडक्ट जिसका आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ और इसका ऑलरेडी रिव्यू आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। वो मैंने फर्स्ट रिव्यू किया था इसका और अभी दोबारा रिव्यू करने की क्या नीड हुई जो मैं इसका दोबारा रिव्यू कर रही हूँ। With in a month month हो गया होगा तभी मैं इसका दोबारा रिव्यू कर रही हूँ। तो जान लेते हैं इस वीडियो में। तो welcome and welcome back to my channel. My name is Nilofar and you watching me on Nilofer's review tube. तो फ्रेंड, जैसे मैंने बताया, ये है Bella Vita का shampoo जिसमें है ब्लैक सीड, Bella Vita का ब्लैक सीड onionshampoo है ये। इसका रिव्यू मैंने पहले किया है, आपको मैं दे दूंगी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके वहाँ देख लेना। First of first of all उसको ही देख लेना। तो मैंने उसका फ़र्स्ट यूज़ किया था उस प्रोडक्ट का, मीन्स ये shampoo मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया था, टू मतलब सेकंड टाइम था तब मैंने यूज़ करके उसका रिव्यू किया था। तो उस रिव्यू में मैंने बताया था कि इसको अप्लाई करने के बाद मेरे बालों पे थोड़ी सी हार्शनेस आ गई है, मीन्स थोड़ी सी शाइन है बट बहुत ही हार्ड से फील हो रहा है, ठीक है। उस टाइम ये नहीं पता चला था कि कितना hairfall बढ़ रहा है या रुक रहा है। तो मैंने तब बोला था कि मैं इसका आगे एक सेपरेट रिव्यू फिर से बनाऊंगी जब मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर लूँगी, उसके बाद मैं मीन्स इसका रिव्यू आप लोग को फिर से दूँगी। तो फॉर that मैं अभी आ गई हूँ और मैंने पहले सोचा कि कोई नीड नहीं है अभी इसका दोबारा रिव्यू करने का, बट मुझे लगा कि नहीं, मुझे लोगों को अवेयर कराना चाहिए, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे व्यूअर्स हैं, उन्हें मुझे बताना चाहिए, क्योंकि बहुत से लोगों ने इसका ऑलरेडी रिव्यूज़ किए हैं और मैं ये नहीं कहूँगी कि वो फेक रिव्यूज़ हैं, बट वो इतना मीन्स सच भी नहीं है, क्योंकि जिन्होंने ये ऑलरेडी यूज़ कर रखा है वो मेरी बात को डिनाई नहीं करेंगे और मेरी बात से एग्री होंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, जो न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल है उसको ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि तो फ्रेंड जैसे आपको पता है मेरे चैनल पे मिलते हैं आपको ऑनेस्ट रिव्यू। तो मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि जो मैं किसी भी प्रोडक्ट का अगर आपको रिव्यू देती हूँ तो वो ऑनेस्ट हो, मैंने खुद पे अप्लाई किया हो और मैंने मेरा जो भी रिज़ल्ट आया हो मैं आपको लाइव प्रूफ में दिखा भी सकूँ और आपको बता सकूँ कि आपको इसको अप्लाई करना है या नहीं करना है। तो हमेशा मैं उस तरह के ही आपको रिव्यूज़ देती हूँ, प्रोडक्ट रिव्यूज़। और अभी मेरा कोई भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जो पीआर हो या इस टाइप का, मैं ऐसा कुछ नहीं, जो मैं खुद अपने पे यूज़ करती हूँ उसका ही आपको रिव्यू देती हूँ। तो जैसे अभी ये Bella Vita का मैंने first time face wash use किया था, तो वो ट्रूली बहुत अच्छा है। मीन्स Bella Vita जो ब्रांड है वो काफ़ी अच्छा लगा मुझे, फर्स्ट टाइम यूज़ किया था मैंने और आयुर्वेदिक था, नेचुरल इंस्पायर्ड वेलनेस है ये। मीन सारी चीज़ें इसमें कुछ भी ऐसे हार्मफुल केमिकल्स नहीं थे उस फेस वॉश में, और फर्स्ट यूज़ में ही मेरी स्किन पे काफ़ी ग्लो आ गया था और काफ़ी अच्छी हो गई थी। तो वो मुझे बहुत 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 पसंद आया था। उसका भी मैंने रिव्यू कर रखा है, उसका मैं लिंक आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वहाँ से देख लेना। और उसको वो काफ़ी लोगों को ही।
को सूट किया है। मीन्स अभी जिन्होंने उसको मेरे रिव्यू के बाद परचेज़ किया या मेरे रिव्यू से पहले परचेज़ किया, उन सबको वो पसंद आया और बहुत ही अच्छा है। तो उससे इंस्पायर होके मुझे लगा कि मुझे shampoo भी यूज़ करना चाहिए क्योंकि hairfall बहुत हो रहा था बालों पे। तो मैंने सोचा कि मैं इसको ट्राई करके देखती हूँ क्योंकि इसमें ब्लैक सीड है, अनियन है, कॉफ़ी बीन्स है और इसमें ये है कि नो डेंड्रफ, आपको डेंड्रफ नहीं होगा, सिलिकॉन फ्री है, सल्फेट फ्री है, क्रुएल्टी फ्री है, प्लांट बायोटिन है, ठीक है, केराटिन प्लांट बायोटिन है, तो भृंगराज भी है, अर्गन सीड है। तो मुझे लगा काफ़ी सारी खूबियाँ हैं, तो मुझे इसे यूज़ करके देखना चाहिए। ये सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ growth protein volume conditioning shampoo, means ये shampoo तो है, साथ में कंडीशनिंग भी करता है। और जब मैंने इसको फर्स्ट यूज़ किया तो मुझे ये मीन्स थोड़ा सा लगा कि कंडीशनिंग जैसी तो इसमें कोई भी चीज़ नहीं है। मीन्स जब आप कंडीशनर करते हो, आफ्टर कंडीशनिंग आपके हेयर्स बहुत स्मूथ सॉफ्ट हो जाते हैं, मीन्स बार बार हाथ डालने का मन करता है और बहुत अच्छे हो जाते हैं। बट इसको यूज़ करने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। हाँ ठीक है, शाइन थोड़ी बहुत थी, बट मैं अब आपको आगे की कहानी बना बताती हूँ। मैंने इसको थ्री टू फोर टाइम ही यूज़ किया है, आप देख सकते हो वन मंथ कंप्लीट हो गया और वो अभी इतना ही ख़त्म हुआ है। और ये मैंने खुद नहीं लगाया, मैंने सिर्फ थ्री टाइम्स ही यूज़ किया है, थ्री से फोर टाइम यूज़ किया है और अपनी सिस्टर और घर पे जो लोग हैं उनको भी यूज़ करवाया है, क्योंकि मैं चाहती थी मैं देखना कि ये मेरे ही हेयर्स पे ऐसा वर्क कर रहा है या सबके। तो सारे रिव्यूज़ ही नेगेटिव थे और भी लोगों के मैंने रिव्यूज़ लिए, मेरे फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स में, तो सबके रिव्यू वही थे जो सेम मेरे हैं कि बालों पे बहुत ज़्यादा हार्श है। आप जब इसको फर्स्ट वॉश करोगे आपके बाल ऐसे लगेंगे जैसे आपने पता नहीं shampoo नहीं किया है, पता नहीं क्या लगा लिया है, बाल इतने हार्ड होंगे, आप कोम्बिंग करोगे बहुत ज़्यादा hairfall होगा। बाल मीन्स आपके बालों इतने टैंगल्स हो जाएंगे कि आप उनको सुलझाने में ही आपको बहुत सारे आपका hairfall हो जाएगा। प्लस कोई भी कंडीशनिंग नहीं करता, कंडीशनिंग के बाद आपके बाल स्मूथ हो जाते हैं, बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, आप आराम से कोम कर सकते हो। वो नहीं, बहुत हार्ड, छूने पे आपको लगेगा ये क्या हो गया मेरे बालों को, बिल्कुल सॉफ्टनेस नहीं है, मीन्स कहीं से बाउंसी नहीं नज़र आएंगे। जो आपके ऑलरेडी शाइन है वो शाइन मेरे बालों की तो चली गई, ठीक है, थ्री वॉश में ही शाइन चली गई और जो भी मेरे मीन्स hairfall है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो मेरी साइड से ये एक वोस्ट प्रोडक्ट है और इसका जो फेस वॉश है बहुत अच्छा है। मुझे अब मतलब लग रहा है कि वो इतना अच्छा है तो इसको भी थोड़ा बहुत भी अगर ये वर्क करता तो ये चल जाता, बट बिल्कुल भी नहीं किया। और मेरे ही बालों पे नहीं, मेरी सिस्टर के हेयर्स पे भी यही था और उसके बाद hairfall बहुत ज़्यादा बढ़ गया। यहाँ पे मैं इसकी कॉस्ट दिखा देती हूँ। ये देखिए एम आर पी इसकी है थ्री नाइन नाइन की, बट ये इसका थ्री नाइन नाइन का नहीं मिला था, कुछ कम का ही मिला था, मुझे याद नहीं। एक्सपायरी इसकी एटीन मंथ्स है, ठीक है। इसमें जो भी चीज़ें आप देख सकते हो, इंग्रेडिएंट्स वो साफ काफ़ी सारे अच्छे हैं, नीम एक्सट्रैक्ट है, ब्रह्मी है, भृंगराज है, मिक्स हर्ब्स हैं। बट ये सारे जो मिक्स हर्ब्स वगैरह हैं ये बालों को मीन्स हो सकता है स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हों, बट इनसे क्या हो रहा है ना, बाल बहुत ज़्यादा रफ़, बहुत ज़्यादा ड्राई और बहुत मतलब मैनेजेबल बिल्कुल भी नहीं रहते। इससे अच्छे तो आप मीन्स जो वैसे shampoo हैं ऑर्डिनरी shampoo वो आप ले सकते हो, वो अच्छा वर्क करते हैं। तो ये मेरा एक ब्रूटल सा review था और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया और मेरी तरफ से नो है। अगर कोई इसको चाह रहा है मीन्स क्या कहते हैं ख़रीदने ख़रीदना चाह रहा है या फिर चाह रहा है कि अपने बालों पर ट्राई करने के लिए, तो मेरी तरफ से तो यही है कि आप मत ख़रीदो, आपके पैसे वेस्ट आएंगे। फिर भी अगर आपको लगता है तो आप ट्राई करके देख लो, और आप जब ट्राई करना तो अपने रिव्यूज़ मेरे से ज़रूर शेयर करना कि आपको कैसा लगा। और जिनको ये जिन पे ये सूट किया है वो भी मुझे बताएं, बट मुझे नहीं लगता ये किसी को भी सूट करता है। तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो फ्रेंड्स, मेरा पर्पस ऐसा कुछ नहीं है कि किसी ब्रांड को ख़राब करना है या किसी प्रोडक्ट की बुराई करनी है, बट जब हम review करते हैं किसी प्रोडक्ट का तो हमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि हमारे प्रोडक्ट के review से इंस्पायर होकर लोग उस चीज़ों को बाय करते हैं, परचेज़ करते हैं, हमारे पे ट्रस्ट करके और उसको यूज़ करते हैं। और हेयर्स का मामला ऐसा, आप देख सकते हो कितने ड्राई हो गए मेरे हेयर, बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, बहुत ज़्यादा hairfall हो गया है और पहले भी था बट इससे बढ़ गया है। तो मैं नहीं चाहती, हेयर्स का मामला ऐसा होता है ना, एक बार hairfall स्टार्ट हो जाता है तो उसको रोकना बड़ा मुश्किल सा लगता है और बहुत प्रॉब्लम भी आती है। बहुत सारी चीज़ें डीआईवाई यूज़ करते हैं तब जाके बाल थोड़े ठीक होते हैं। तो मैं नहीं चाहती कि और लोग इससे मतलब इसके हार्मफुल जो मीन्स रिज़ल्ट हैं उसको देखें, इसलिए मैंने इसका review किया। तो आपको अगर लगता है कि आप इसको ट्राई करना चाहते हो तो आप ट्राई कर सकते हो, बट मेरी साइड से नो है, मुझे ये प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। और इसका जो फेस वॉश है वो अभी भी मैं रिकमेंड करूँगी। फेस वॉश बहुत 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 अच्छा है, उसमें भी कॉफ़ी बीन्स हैं और उस उसके फर्स्ट यूज़ पे ही आपको पता चल जाएगा कि वो बहुत ही इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा ग्लो आता है। तो आज का मेरा बस एक छोटा सा यही था एक वीडियो। तो आप अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। तो आज का आपको review अच्छा लगे तो प्लीज़ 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 लाइक कर देना, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care.